परिवार जनों के साथ बैट कर आप महतपून चर्चा विचार ना करेंगे। धार्मिक स्थल की मुलाकात से आपका मन भक्ती मय हो जाएगा। लंबे प्रवास का योग है। दूर स्थित्स नहीं जयन या मित्रों के शुप समाचार मिलेंगे। व्यपार में आर्थिक लाब हो सकता है। स्वास्त मध्यम रहेगा। मित्फुन आज का दिन प्रतिकुल है। अथे आज आप हर तरह से सावधान रहें। ऐसा गणेशी आपको सूचना देते हैं। आज किसी नए कारे का प्रारंभ ना करें। क्रोध की कारण कुछ अनिष्ट ना हो इसका खास ध्यान रखेगा। रोगी कोई नया इलाज या चल्ले चकित सा आज ना करवाए। कर्क गणेशी कहते हैं कि आज का संपूर्ण दिन आनंद प्रमोध तथा मनुरंशन की प्रविर्थियों में बीतेगा। विप्रीत लिग्गिये व्यक्तियों से भेंट होगी। आनंद प्रमोध की साधन वस्त्र इत्यादी की खरीद होगी। प्रणे संबंधों में सफलत मिल सकती है। करने वालों के अभ्यास में अवरोध आएंगे आकस्मिक खर्च की संभावना है। बातशीत में तारकी केवं बौधिक चर्चा से दूर रहेगा। प्रियेजनों से मिलाप होगा। तुला आज के दिन आप मानसिक रूप से ठकावट का अनुभव करेंगे ऐसा कनेशी को प्रतीत होता है। आज आप कुछ अधिकी भावुक रहेंगे, मन में उठ रहें विचारों के कारण कुछ परिशान रहेंगे, माता तथा इस्तरी के विशो में चिंता सताएगी, प्रवास के लिए आज का दिन प्रतिकुल है। गणेशी कहते हैं कि आज पूरे दिन आप प्रसन रहेंगे, किसी नए कारे का प्रारंप कर पाएंगे, साथियों से सुख एवं आनंद की प्राप्ती होगी, मित्रों और स्वजनों से भेंट हो सकती है, किसी भी काम में आज आपको सफलता मिलेगी, आर्थिक लाप एवं फाक्य बृथी के योग हैं पून होगा, कार्याले में तथा व्यवसाइक स्थल पर आपकी प्रतिष्टा में व्रिथी होगी, पदोनती के योग हैं, ग्रस्त जीवन में आनंद का वातावरन रहेगा, शाररी खाने के योग होने के से समभल कर रहें तथा गिरने से बचें कुम्भ, स्वास्ते के प्रती जाकरुक रहने की गणेशी सलहा देते हैं, मानसिक स्वस्तता कम रहेगी, कोटकचेहरी के जंजट में न पढ़ियेगा, अरुचित स्थान पर पूंजी निवेश न हो इसका ध्यान रखेगा, पारिवार के सदसे विरूधी व्यभार कर सकते हैं, अकस्मात से दूर रहेगा, मीन, गणेशी कहते हैं कि आज आप पारिवारिक तथा सावाजिक बातों में विशेश लिप्त रहेंगे, मित्रों से भेंट होगी और उनके पीछे फर्च करना पड़ेगा, रमणिय स्थान पर प्रवास पर्यटन की संभावना है, प्रते